दोस्तों, GDP क्या है और GDP के बढ़ने से या GDP के घटने से क्या होता है? इस समय ऐसा है कि काफ़ी सारे लोग बड़ा हल्ला मचा रहे कि यार GDP घट गई घट गई, नेगेटिव में पहुंच गई, ये है वो है। GDP के घटने या बढ़ने से होता क्या है? तो भैया देखो, ऐसा है कि जब आप टूथपेस्ट खरीदते हैं तो GDP बढ़ती है, लेकिन अगर आप नीम की डंडी से दातून करते हैं तो GDP नहीं बढ़ती। जब आप किसी बड़े हॉस्पिटल में जाकर हज़ारों रुपए की दवाई खरीदते हैं तो GDP बढ़ती है, लेकिन अगर आप अपने घर पे गिलोय, नीम या गौमूत्र से अपना इलाज करते हैं तो GDP नहीं बढ़ती। जब आप घर में गाय पालकर दूध पीते हैं तो GDP नहीं बढ़ती, लेकिन अगर पैकिंग का मिलावटी वाला दूध पीते हैं तो GDP बढ़ती है। जब आप अपने घर में सब्जियां उगाकर खाते हैं तो GDP नहीं बढ़ती, लेकिन अगर किसी बड़े एसी मॉल में जाकर दस रुपये की भी बासी सब्जी खरीदते हैं तो GDP बढ़ती है। जब आप गाय माता की सेवा करते हैं तो GDP नहीं बढ़ती, परंतु जब कसाई उसी गाय को काटकर चमड़ा मांस बेचते हैं तो GDP बढ़ती है। रोज़ाना आप GDP के बारे में पढ़ते हैं और आपको लगता है कि GDP जितनी बढ़ेगी उतनी देश की तरक्की होगी, यही सोचते हैं ना? तो असलियत में GDP है क्या? आम आदमी की भाषा में GDP का क्या मतलब है? GDP का असली मतलब है कि अगर आप पैसे का लिखित आदान प्रदान करते हैं और उसको जोड़ लिया जाए तो वो GDP बनती है। अगर एक पेड़ खड़ा है तो GDP नहीं बढ़ती, लेकिन अगर आप उस पेड़ को काट देते हैं तो GDP बढ़ती है, क्योंकि पेड़ को काटने के बाद उसका फर्नीचर बनेगा तो पैसे का आदान प्रदान होगा। पर पेड़ अगर खड़ा है तो कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं होती, इसलिए GDP भी नहीं बढ़ती। अगर भारत के सारे पेड़ काट दिए जाएं तो भारत की GDP कितने ही प्रतिशत बढ़ जाएगी। अगर नदी साफ बह रही है तो GDP नहीं बढ़ती, पर अगर आप नदी को गंदा करते हैं तो GDP तीन बार बढ़ती है। जी हाँ, पहले तो नदी के पास उद्योग लगाने से GDP बढ़ेगी, फिर नदी को साफ करने के लिए करोड़ों के प्रोजेक्ट लगा दिए जाएंगे तो GDP फिर बढ़ गई। लोगों ने नदी के दूषित पानी का इस्तेमाल किया, वो बीमार पड़े, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने फीस ली, फिर GDP बढ़ गई। हर बड़े अखबार में कोका कोला और पेप्सी कोला का एडवर्टाइजमेंट आता है और यह भी सभी जानते हैं कि यह कितना खतरनाक और जहरीला है सेहत के लिए, लेकिन फिर भी सभी सरकारें चुप हैं और आंख बंद करके रखती हैं। क्यों? क्योंकि जब भी आप कोका कोला पीते हैं तो देश की GDP दो बार बढ़ती है। पहले आपने कोका कोला खरीदी, पैसे दिए, GDP बढ़ गई। फिर पीने के बाद बीमार पड़े, डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर की फीस दी तो GDP बढ़ गई। आज america में हर साल कितने ही लोग मरते हैं क्योंकि वो जो खाना खाते हैं वो जंक फूड है, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं, वो खाने से मोटापा और बीमारी होती है। आज कितने ही प्रतिशत लो अमेरिकी लोग क्लिनिकली मोटापे का शिकार हैं और हमारे देश में भी काफ़ी बड़ी मात्रा में लोग कुपोषण के शिकार हैं। जितना ज़्यादा प्रदूषण खाने में होगा उतनी ज़्यादा GDP बढ़ेगी। पहले फूड इंडस्ट्री की वृद्धि हुई, GDP बढ़ी, उसके साथ फार्मास्यूटिकल्स की वृद्धि हुई, फिर GDP बढ़ गई। आप जितना ज़्यादा जंक फूड खाएंगे उतनी इंडस्ट्री की वृद्धि होगी और GDP बढ़ेगी। america में आज लाखों लोग भूखे पेट सोते हैं, यूरोप में भी यही हालत है, भारत में भी लाखों लोग भूखे सोते हैं। अगर GDP ही एक विकास का सूचक होती तो america में भूख खत्म हो जानी चाहिए थी, लेकिन america और यूरोप में भूख बढ़ रही है, भारत में भी GDP के साथ भूख बढ़ रही है। अतः आप सभी से निवेदन है कि कुछ समय निकालकर देश की आर्थिक स्थिति और उसके कारणों को समझने का प्रयास करें। सिर्फ GDP के मायाजाल में ना भागें, ये देखें कि आपके लिए क्या सही है, देश के लिए क्या सही है, क्योंकि देश की तरक्की सिर्फ और सिर्फ GDP से ही नहीं आंकी जा सकती। स्वस्थ रहें, निरोग रहें, घर पर बागानी करें या फिर छत पे गमलों में पोषक वाटिका से ऑर्गेनिक सब्जी उगाकर खाएं। अर्थव्यवस्था पूंजीपतियों के चोचले हैं, इससे दूर रहें। अपनी मूल संस्कृति की ओर लौटें, जहां मानव कल्याण सर्वोपरि हो, पर्यावरण प्रकृति का सम्मान हो। जय हिंद, वन्दे मातरम।